मौसम का मिजाज बदलने लगा है धीरे धीरे थंड दस्तक पे रही है इसे के साथ देश की राज़ानी दिल्ली में वायो गुर्वत्ता भी तेजी से खराब हो रही है दिल्ली के कई इलाकों में एक युवाई कंभीर स्तर पर पहुँच गया है जो की स्वास्त के लिए खतर मौसम में बदलाव आया ठंड बढ़ी है और दिवाली से पहले ऐसा लग रहा है कि थोड़ा पॉलुशन भी इंक्रीज हुआ है तो इस पे सरकार को कुछ करना चाहिए और डेली मौनिंग वाक के लिए आते हैं तो यहाँ पे पॉलुशन तो बढ़ा ही है इस पे ठंड भी बढ़ी है और ऐसा भी दीख रहा है कि आज का लोग भी सेहत के लिए बहुत कॉंशियस हो गए हैं तो काफी लोग आ रहे हैं बट बढ़ते पॉलुशन से सेहत पे उस पे क्या असर पड़ेगा विपरित असर वो उस पे हमारी थोड़ी चिंता रहती है थोड़ी ठंड अधर भी सकता है तो इसको कंट्रोल करने चाहिए में थोड़ा जो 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 जितना ही थोड़ा सो पोलीशन जो बढ़ रहा है एंड उसको हमें फील कहां से होता है कि एक कहीं आपको ब्रीधिंग में प्लस आपको जो है आई में बनींग हो रहा है कर एक अधर से आपको जो आपका इंटरनल और जितना भी जहां पर गिंडरी वाला पाट है वहां पर थोड़ा सा अगर वोक करेंगे तो वहां पर थोड़ा बैटर रहेगा हेल्थ के लिए आपके सेहत के लिए लिए लोग जो है अपना थोड़ा हैल्थ के समय ध्यान रहें तिल टाइम जब तक कि यह हमारा जो है एक अधर लेवल और जो पीम लेवल है यह काफी हायर है उस टाइम पर थोड़ा कोशिय सुरकने के लिए इस पेसली जिनको ब्रीधिंग का प्रॉलम ह हंडी का मौसम शुरुआत हुई है अभी और हल्का फुलका कोहरा भी है पर लोग यह भी समझें कि साथ-साथ पॉल्यूशन भी बढ़ रहा है एक्यूआई लेवल अलड़ी 398 के पार हो चुका है तो हमें अपनी जो आउट्डोर एक्टिविटी से उस पर भी थोड़ा सा जो है कंट्रोल करना चाहिए जैसे आप अगर अपनी इंटेंसिटी है उसको कम करें और प्रदूशन के लिए जो है आपको मास्क वगरे लगा के जरूर रखना चाहिए जैसे जैसे प्रदूशन बढ़ेगा हम लोग भी मास्क वगरे पहन के ही अपना मॉर्निंग वॉक औ एबी पी गंगा खबर आपकी जबापकी